लगता है कि 24 में जो है मोदी जी को आपको लगता है कि मोदी
भाई साहब तुम 24 की बात कर रहे हो, तुम लिख के ले लो, पेन है, मैं लिख के दे देता हूँ। बागेश्वर बाबा भी लिख के दे रहे, सही कर रहे हैं। कईयों का पिछवाड़ा पुनपुन आ गया उनके चक्कर में, क्योंकि भीड़ बहुत होती है। अरे हमारी आस्था है, तुम पंजाब में करते हो हल्लिलूय्याह, हम लोग करते राधे राधे, हम लोग करते राम राम, हम लोग करते सत श्री अकाल, वो कहते हैं हल्लिलूय्याह। भैया हल्लिलूय्याह क्या होता है? मेरे तो बाप दादा ने कभी नहीं सिखाया हल्लिलूय्याह। आपको मालूम है हल्लिलूय्याह क्या होता है? हैं?
आपके बाप दादा का है भी नहीं ना।
अरे वो ऐसे करते हैं भैया, बता रहा हूँ, करना मत, ऐसे करते हैं, वो बंदा करता है हल्लिलूय्याह। अबे क्या होता है बे, क्या होता है ऐसा? मतलब हाथ लगाते ही बंदा छटपटा जाता है, वो पागल खाने से आया है। अंधविश्वास इस देश में मत फैलाओ। ये देश सनातन धर्म का है, विकास की ओर चल रहा है, विकास करेगा। राहुल गांधी को विपक्ष से मत हटाओ।
प्रभु यीशु मसीह के नाम में आप सभी को जय मसीह की। बोलो यीशु मसीह की हल्लेलुया। प्रभु के नाम की स्तुति हो। अभी आपने देखा कि एक जो युवक है वो हल्लेलुया का मजाक उड़ा रहा है। हो सकता है उसको हल्लेलुया का, अ, मतलब नहीं पता हो, लेकिन उसे ये मालूम है कि हल्लेलुया क्रिश्चियन लोग बोलते हैं और ये पंजाब के चर्चों को लेकर बोल रहा है। शायद उसने पंजाब में जो चर्च होते हैं, शायद वीडियो में देखा होगा कि किस प्रकार से वहां पर लोग परमेश्वर के नाम की स्तुति करते हैं और हल्लेलुयाह बोलते हैं। हम सभी क्रिश्चियन हमारी प्रार्थना में, स्तुति आराधना में हम हल्लेलुयाह को इस्तेमाल करते हैं। हल्लेलुयाह का मतलब होता है परमेश्वर के नाम की स्तुति हो, परमेश्वर की महिमा हो। लेकिन ये जो बंदा है वो खुलेआम मसीही लोगों के खिलाफ और बाइबल और हल्लेलुयाह का मजाक उड़ा रहा है। बोलता है कि अंधविश्वास फैलाना बंद करो। आप सभी लोग जानते हैं कि अंधविश्वास कौन फैला रहा है इस देश में। और बागेश्वर बाबा का नाम जो कि धीरेन्द्र शास्त्री है, जो बाबा है, वो समर्थन करता है और बोलता है कि 2024 में पीएम मोदी फिर से प्रधानमंत्री बनेंगे। हालांकि वो उनकी राय है। फिलहाल जो धीरेन्द्र शास्त्री है वो पंजाब या क्रिश्चियन या पास्टरों को लेकर बयान दिया था, पास्टरों का मजाक भी उड़ाया था और हालेलुया का मजाक भी उड़ाया था इस बाबा ने। और खुलेआम हिंदू राष्ट्र की बात करता है, भारत को हिंदू राष्ट्र बनाने की बात करता है। इस वीडियो में जो युवक हैं जो हालेलुया का मजाक उड़ा रहा है उसका नाम है दीपक और ये दिल्ली का रहने वाला है और जो उसकी विचारधारा है वो आरएसएस की है। हमेशा वो मुस्लिम क्रिश्चियनों के खिलाफ बोलता है कि आप लोग ये करते हैं, आप लोग वो करते हैं, आप लोग अंधविश्वास फैलाते हैं, आप लोग धर्म परिवर्तन करते हैं, और इस प्रकार से वो बोलता है। लेकिन भारत में अंधविश्वास कौन फैला रहा है आप सभी लोग इसके बारे में जानते हैं।
हमारे मसीही क्रिश्चियन पास्टर किसी का मजाक उड़ाते नहीं है, मसीही लोग किसी धर्म का मजाक उड़ाते नहीं है, लेकिन ये लोगों की जो मानसिकता है वो किस प्रकार से है कि एक धर्म का वो मजाक उड़ाता है। और जो भारत है वो सभी धर्मों के लोग इसमें रह सकते हैं, उसका प्रचार कर सकते हैं, लेकिन ये एक धर्म को लेकर, एक समुदाय को लेकर किस प्रकार से वो टारगेट कर रहा है। बाइबल में हम देख सकते हैं प्रकाशित वाक्य उसका 19 अध्याय और 6 कलम में लिखा है, फिर मैंने बड़ी भीड़ का सा और बहुत जल का सा शब्द और गर्जन का सा बड़ा शब्द सुना, हल्लिलूय्याह, क्योंकि प्रभु हमारे परमेश्वर सर्वशक्तिमान राज्य करता है। गलातियों 6 का 7 में लिखा है, धोखा ना खाओ, परमेश्वर ठट्टों में नहीं उड़ाया जाता, क्योंकि मनुष्य जो कुछ बोता है वही काटेगा। परमेश्वर का ठट्टों में उड़ाना, परमेश्वर का हंसी मजाक करना, यह बहुत ही भयंकर है। परमेश्वर की लाठी में आवाज़ नहीं होती। जिस दिन परमेश्वर की लाठी पड़ेगा तो ये जो मुंह से बोल रहा है वो बोल भी नहीं पाएगा।